राम राम दोस्तों, जो 30 के इस कारी करम में फिर से आपका स्वागत है, ये वीडियो तुला वालों के लिए लिभरा पीपल के लिए विशेश है, तुला वालों के लिए फरवरी दो हजार चोबीश के मासिक राशीकल की बात करेंगे, लिभरा मंतली हुरस्पो फरवरी 20-24, परवरी दो हजार चोविस के महीने में जो घरों के परिवर्तन होंगे उनका आपके स्वास्थे शिक्षा भग गये, केरियर नोकरी बिजनस आपके निजी जीवन इन सब पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसकी विस्तार से चर्चा इस वीडियो में करेंगे, देखे मासिक रा पर ये विडियो आधारित है, आप इसको लगन की राशी से भी देख सकते हैं, सरसे पहले समझते हैं कि फरवरी दो हजार चोबिस में तुला वालों के लिए घरों की स्थितियां कैसी रहने वाली हैं, तुला वालों के लिए योग कारक शनी देव पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं, कुम्ब राशी में, देव ग्रु ध्रस्कती कोचर कर रहे हैं, आपके साथ में भाव में, मेच राशी में, राहु मीन राशी में, छटे भाव में, और केतु करन्या राशी में, बार्वे भाव में गोचर कर रहे हैं, सूरिय की स्थिती 13 फरवरी तक रहने वा अधियर्शाव प्रैस्पति और शंइदेव दोनो ही मारगी गती में। स्वास्ते की इन गरों की स्थितियों से क्या संकेत मिलते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं स्वास्ते की तो पहला भाव और पहले भाव का स्वामी इसकी जानकारी देता है आपकी राशी के पहले भाव के स्वामी शुक्र तीसरे भाव में रहेंगे बारा फरवरी तक शत्रु राशी में भी हैं वो तो भागदोड आपकी जादा रहेग भागय पक्ष की बात करें तो नवम भाव को देखना होगा नवम भाव के स्वामी बुद्ध बनते हैं जो 20 फरवरी तक मतर राशी में मितर राशी में आपके चतूर्थ भाव में और उसके बाद वो तिरकौन स्थान पंचम भाव में रहेंगे तो बुद्ध की स्थिती स्थिती भी रहने वाली है चतूर्थ भाव में तो भागय पक्ष मजबूत है आपका प्रवरी के महीने में प्रोपर्टी मामलों में निवेशकारियों में कोई आर्ट एंड क्रीटिविटी का मामला है आपका तो उसमें भागय आपका साथ देगा कोई शुब करिए कोई बड़ा मंगली करिये जदी करना चाते हैं तो कर सकते हैं केरियर नोकरी की बात करें तो उसे दसमभाव से देखा जाता है दसमभाव के स्वामी आपके चंद्रमा बनते हैं जो हर सवादो दिन में राशी बदल लेते हैं केरियर के मामले में वर्क एनवायरमेंट को लेकर क आठवी द्रिस्टी आपके ग्यारवे भाव लाव पर रहेगी आपके लिए जो योग कारग रहे हैं शनी देव उनकी भी साथवी द्रिस्टी आपके लाव भाव पर रहने वाली है तो रियल स्टेट, आर्किटेक्चर, कंस्ट्रक्शन, इंजिनरिंग, एग्रिकल्चर, बीश्री इन सब अक्षेतरों से जुड़े तुलावालों के लिए विशेश लाव की प्रिस्टिकियां बन सकती हैं आज से 20 फरवरी के बीच में मंगल और बुद्ध की युटी भी रहेगी आपके चतुर्थ भाव में बुद्ध भाव के स्वामी और मंगल धन भाव के स् फिल्स को भी देखा जाता है और 12 फरवरी के बाद वो चतुर्थ भाव में रहेंगे तो मंगल के साथ उनकी युटी बनेगी तो आर्ट एंड क्रेटिविटी से जुड़े और ऑटो मुबाइल सेक्टर होस्पिटेलिटी से जुड़े तुलावालों को भी उनके लिए भी को वरकट के साथ रिलेशन आपके खराब हो सकते हैं 20 फरवरी के बाद बुद्ध पंचम भाव में आ जाएंगे तो शनी के साथ युटी करेंगे तो बुद्ध हैं आपके भगया भाव के स्वामी और शनी लक्षमिस्थान पंचम भाव के स्वामी ये भी धन्योग बनता ह कानून के अक्षेतर ला जुडिशरी से जुड़े तुलावालों को ये यो लाब दे सकता है साथी में स्टोक मार्केटिंग में भी आपको लाब हो सकता है नेटवर्क सरकल से विशेश लाब हो सकता है बड़े पर्सिस्टिक लोगों से आपके लिंक बन सकते हैं उनसे मु ब्रसपती की नोवी सवगरई द्रिष्टी आपके तीसरे भाव पर रहेगी तो जो मेहनत आप करेंगे वो सही दिशा में होगी और योजना अक्षमता आपकी अच्छी रहेगी विशेशकर बारा फरवरी तक राशी स्वामी शुक्र आपके तीसरे भाव में रहेंगे तो ल पर रहेंगे तो बुद भी अच्छे हैं तो वेपारी ग्रोथ वाला महीना है परवरी का तुला वालों के लिए विशेशकर जो टेक्निकल अक्षेतर से जुड़े हुए हैं ऑनलाइन इंटरनेट से जुड़े कारिये करते हैं मनेजमेंट का कारिये करते हैं इन सब अक्ष जिवन भी अच्छा रहेगा फरवरी के महीने में पहले के मन मुटावा आपके दूर हो सकते हैं मंगल की चोती सब्गरई दिस्टी आपके साथ में भाव पर हैं मंगल अच्छा करेंगे फिव भी जल्दबाजी से बचें जो तुला वाले एविवाईत हैं विवा करवाना चाते हैं उनके लिए मजबुत योग रहेगा देव गुरु वरस्टती आपके सब्सम्भाव में गोचर कर रहें और पांच फरवरी से पंदरा मार्त के बीच में मंगल मकर राशी में ही रहेंगे और मंगल की जो चोती दिस्टी है वा आपके साथ में भाव पर रहेगी त परिवार से भी आपको आर्ठिव सहयोग मिल सकता है लाब भाव के स्वामी सूरिये 13 फरवरी तक आपके चतूर्थ भाव में तो सरकारी कारियों से आपको लाब हो सकता है मंगल उचके हैं तो घर मुमी वाहन खरीदने का योग भी मजबूत है फरवरी के महीने में 13 फरव परवरी के बाद वो बहुत सोख समझ कर लें शिक्षा पक्स की बात करें तो उसे पंचम भाव से देखा जाता है पंचम भाव में शनी बेठे हुए तो राहु भी छटे भाव में घोचर कर रहे हैं फरवरी के महीने में विद्या बुद्धी के कारक बुद भी अच्छी उत्षिक्षा प्राप्ति के लिए महीना काफी शुब है गोर्मिट जो पाने का प्रयास तुला वाले जो विद्यार्थी है उनका सफल हो सकता है कोई एड्मिशन है एकजाम है तो लाग की संभावना रहेगी लव रिलेशन्स की बात करें तो उन्हें भी पंचम भाव से दे जाएंगे तो अच्छा महीना है रिलेशन्शिप को लेकर कोरण ट्रेवल की बात करें तो बार्वें भाव से उसे देखा जाता है बार्वें भाव में आपके केतु वोचर कर रहे हैं जो विजएश यात्रा करवा सकते हैं बार्वें बाव के सवामी बुद्ध भी शुब करी के महीने में करने चाहिए तो शुक्र का मंतर जपिए आप अपने राशी के स्वामी का ओम द्राम द्रीन द्रोम सहे शुक्राइन में हर रोज 10-15 मिनट सुबह सुबह जनपती उपासना आपको करनी चाहिए भगवान गनेश को दुरवार पन करें और गनेश अतरल राम राम